इरानी जो होती थी, जो माचाडी का महल था, वहां से सीधी सुरंग से आती थी, ये उस समय का मंदिर हुआ करता था, और उस समय देखू मूर्तिया कैसे हुआ करती थी, ये सिवलिंग बीच में, ये थी सुरंग, और ये जो है, ब्लॉक कर दी गई है, तोग दी गई है, ये तो दोस्तों आपने कुवे तो बहुत सारे देखे होंगे पर मेरा विष्वास करना यह जो कुवे का रस्ता है जो मैं दिखाने वाला हूं आपको ऐसा कुवा मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा और इसकी जो रमांच कहानी है वह आपको और भी रमांच कर देगी तो चल आपके का जो दर्वाजा है उसकी उचाही अगर आप देखोगे तो एग्जैक्ली 6 फिट है यानि कि आप आज्थानी से जा सकते हैं आ सकते हैं लेकिन जो नीचे की सते देखोगे आप ये मिट्टी इतनी उपर उठाइए कि अब जो इसकी हाइट है आपको 6 फिट से साइड में जो आला है इसमें उजाले के लिए रोसनी के लिए लालटेन वगेरा रखी जाती थी उस समय तो उस समय के लिए इसाब से यह हमेसा आप जब भी देखोगे प्रानी चीजों तो आप मेरे साथ आजे यह आप अंदर और बी केरफूल अगर कभी आप आओ तो यह मतलब इसका रख रखाओ बहुत कम है और यह जो जगे ऐसे जरोके जो आप देख रहे हो आप इस तरीके से पहली मंजिल पर उधर से देखो उधर वहां पर सीडिया उतर रही है जो कि बहुत ही डेंजर सीडिया है और इधर भी यहां पर सीडिया उतर रही है तो यह सीडि राणी जो होती थी जो माचाडी का महल था, वहां से सीधी सुरंग से आती थी, खुरंग से सीधी स्कुए में आते थी नहाने, अब ऐसा क्यू बनाया गया? ऐसा इसलिए बनाया गया क्योंकि उस समय रानी अपना चेहरा नहीं दिखाती थी प्रजा को किसी व्यूक आप सिवा राजाय कि सिवा तो इसलिए चीजे बनाई जाती थी आज यह काफी बहुत ही उची सीडिया हैं आपको बहुत धीरे से उतरना पड़ेगा और उस जम्य की प्राचीन सीडिया हैं यह रस्ता रानी का नहीं होता था सुरंग का रस्ता था रानी का ठीक है यहां पर बीच मामे एक इधर ऐसे रस्ता है तो इधर में जब मैं देखता हूं तो यह जा रहा है बहुत ही प्राचीन मंदिर उस समय का और सिविलिंग या Kaitliap यह नंदी बाबा हैं अलगी दिख जाते हैं इसी के साथ में एक और सिवजी है वहाँ पर उसकी कहानी यह है कि आज आपको देखने सी लग रहा होगा कि आज के नहीं है बहुत पुराने हैं और यह देखे किस तरीके से बना हुगा है बकायदा बिजली आती है इसके अंदर चलिए अब भार की तरफ चलते हैं तो मंदीर से बाहर निकल रहे हैं अब धीरे यह गाम वाले यहां के रहने वाले अब यह इदर देखो यह सीडिया नीचे जा रही है फिर यहां पर एक कमरा है और यहां से एक छोटा सा कमरा तो यह जो आप देखोगे कि उस चमे की प्राचीन पर्थरों से बना हुआ है तो फिर यह जो कमरा है यह निकल जाता है यहां से छत्री की ओर तो यह जो छत्री आप देखोगे इदर यह छत्री लेके जाती है यहां से वापिस से इस कुए का आप दर्शन करोगे तो यहां से लग बहुत दी मतलब रेर जगह है और इन लोगों का साथ है इसलिए मैं इतनी हिम्मत भिखा रहा हूँ आप देखो वापिस से यहां पर यहां पर यहां पर स्टार्ट हो जाते हैं इस तरीके से तो अपन यहां पर चलेंगे जरोके जो हैं इस जगे बने हूँ हैं टोटल बारा यह जो जरोके आप देख रहे हो तोटल इस तरीके के ही बारा जरोके हैं टोटल दीन सकते हो और एक अच्छा भी जो है रानी का देखने को मिलता है यह टोटल भी बारा से अब अपन भढ़ते हैं सीरा उस सुरंग की तरफ जहां से रानी जी आती थी और जाती थी और यह स यहां परेंट होजाताया थाएं तो यहां पर नाने के लिए तो यह इतना भरा रहता था यह आप मतलब कहरे कि 2010 तक पानी था हां यह तक पानी थाएं खूद था थूख अब पानी बहुत जाद अंदर जा चुगा है अब को मैं वो सुरंग दिखाता हूँ देखो जिस शतरी पे अब ही अपन गये थे उसके बगल में आप चीजे देख रहे हो यह जगह जो है यह थी सुरंग और यह जो है ब्लॉक कर दी गई है रोक दी गई है क्योंकि कोई मिस हैपनिंग ना हो उसके गार्व वहिया मैं उपर आचुका हूँ और लोग कोई हैंट करता हूँ आम रमसा सभी को हम्मा गणी सा राजिस्थान मेरा देज मेरा वारत करने बतावी कि ए्माइगी कि यह ना हो त्सक्तों अड़़् जो पालना हुआ है इह जडिए, जड़ग गवडैस घर आप हैंगा यह जड़ ना अगड़ जड़ते अग्या थन्यां गदोग्चान अलव और तो झालना हुआ है यहाँ है इह खोड़ते हैंगी है